नमस्कार प्यारे साथियों, तो कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बढ़िया होंगे और आने वाली 22 तारीख के लिए अपनी तैयारी ज़ोर शोर से कर रहे होंगे। आशा करता हूं आप सबकी तैयारी बिल्कुल बेहतरीन तरीके से हो चुकी होगी और अब अपने एग्ज़ाम की तैयारी रोककर अपनी प्रैक्टिस पर ज़्यादा ध्यान दे रहे होंगे। चलिए आज फिर आपके सामने हाजिर हूँ मैं तो रीजनिंग का एक प्रैक्टिस सेट लेकर। चलिए करेंगे अपना प्रैक्टिस सेट स्टार्ट। देखते हैं पहले क्वेश्चन हमारे क्वेश्चन किस टाइप के रहेंगे आज के। पहला क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, पहले मैथ का क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद करेंगे अपनी रीजनिंग। ठीक है, चलिए क्वेश्चन बोर्ड पर लिखूंगा, आपको पाँच मिनट का टाइम दूंगा, पाँच सेकंड का या फिर तीस सेकंड का टाइम दूंगा आपको। आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है और आंसर कमेंट में अपना बताना है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है। पहला क्वेश्चन, साधारण ब्याज की दर पर कोई राशि चार सालों में, चार वर्षों में 1120 तथा पाँच वर्षों में 1200 हो जाती है, मूलधन ज्ञात करो। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ले लेता हूँ आपके लिए इसके 800 कॉमा 850 कॉमा अगला ऑप्शन है 750 और 900। देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या बोला है। पहले क्वेश्चन में साधारण ब्याज की दर पर कोई राशि चार वर्षों में 1120 हो जाती है तथा पाँच वर्षों में 1200 हो जाती है। हमें बताना है मूलधन क्या रहेगा क्वेश्चन का। क्वेश्चन में मूलधन पूछा गया है हमसे। चलिए बताइए क्वेश्चन में मूलधन कितना रहेगा। चलिए दोस्तों करते हैं क्वेश्चन को कॉल सॉल्व। क्वेश्चन में क्या बोला है, साधारण ब्याज की दर पर। आप सभी को पता होगा साधारण ब्याज जो होता है, ब्याज ऐसा ही ऐसा ही बोलते हैं इसको हम। साधारण ब्याज क्या होता है, ये हर साल बिल्कुल एक बार लगता है। जैसे मान लीजिए मैं समझा देता हूँ आपको, पहले सौ रुपये हैं, सौ रुपये पर अगर दस परसेंट का ब्याज लगाना है हमें, दस परसेंट है दो साल का ब्याज निकालना है हमें। अगर देखिए सौ का मैं दस परसेंट निकालूंगा कितना आएगा मेरे पास, दस, सौ का दस परसेंट दस रुपये आ जाएगा। ठीक है, और अगले साल के लिए निकालूंगा मैं, अगले साल के लिए फिर सौ का दस परसेंट निकाल दूंगा, कितना जाएगा? दस। मतलब क्या हुआ, अगर दो साल का ब्याज निकालना था तो कितना आया? दो साल का ब्याज आया हमारे पास बीस रुपये। ठीक है, मैं आपको समझाना क्या चाहता हूँ, मतलब क्या है कहने का, जो साधारण ब्याज होता है वो हर साल समान रहता है। पहले साल अगर दस रुपये लगाए तो दूसरे साल भी साधारण ब्याज दस रुपये लगेगा, मतलब साधारण ब्याज हर हर साल इक्वल लगता है। ठीक है, उसी हिसाब से क्वेश्चन को देखेंगे अपने हम। क्वेश्चन पर चलते हैं डायरेक्ट अब हम। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, चार साल के चार साल में कितनी हो रही है राशि? ग्यारह सौ बीस। और पाँच साल में कितनी हो रही है? पाँच साल में हो रही है हमारी बारह सौ रुपये। ठीक है, देखिए साल में कितने बढ़े? साल में बढ़ा है एक साल। ठीक है, और यहाँ पर कितना बढ़ा है? यहाँ पर बढ़ा है अस्सी। मतलब क्या है बात कहने की, एक एक साल का ब्याज कितना हो गया? अस्सी रुपये। मतलब क्या है, अस्सी रुपये एक साल का ब्याज हो गया उसमें, क्योंकि आप सभी को मैंने भी बताया साधारण ब्याज हर साल इक्वल लगता है। ठीक है, उस हिसाब से एक साल का ब्याज अस्सी रुपये निकल गया हमारा। हमें निकालना है मूलधन। देखिए एक साल का ब्याज कितना है? अस्सी रुपये। देखिए हम इन दोनों इक्वेशन से सॉल्व कर देख सकते हैं इसको। ये देखिए चार साल का है, एक साल का अस्सी रुपये है तो चार साल का कितना आ जाएगा ब्याज? गुणा चार करेंगे कितना आ जाएगा? तीन सौ बीस। मतलब क्या हुआ, चार साल का भी ब्याज तीन सौ बीस रुपये हुआ। हमें निकालना है मूलधन। मूलधन कैसे निकालेंगे हम? मूलधन is equal to मिश्रधन माइनस एस आई, साधारण ब्याज। देखिए आप सभी को पता होगा चार सालों में कितनी हो रही थी, ग्यारह सौ बीस हो रही थी, मतलब ये मिश्रधन हो गया। मिश्रधन कितना हो गया, चार साल हुआ ग्यारह सौ बीस। अगर घटा दूंगा इसमें से, साधारण ब्याज कितना है तीन साल का, चार साल का तीन सौ बीस रुपये माइनस तीन सौ बीस कर दूंगा इसमें, घटाएंगे जब इसको हम कितना आएगा हमारा, ये आएगा घटाकर आठ सौ रुपये। ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए दोस्तों चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इधर क्वेश्चन लिख देता हूँ मैं पहले, तब तक आप इधर का सॉल्यूशन समझिए। देखिए क्वेश्चन क्या बोलता है अगला, अट्ठारह आदमी, अट्ठारह आदमी बारह मीटर सड़क को, बारह मीटर सड़क को बीस दिन में, बीस दिन में खोद, खोद सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बीस दिन में खोद सकते हैं। तो बारह आदमी पंद्रह दिन में कितनी लंबी सड़क खोद सकते हैं?
ऑप्शन ले देता हूँ मैं आपके लिए, आठ मीटर, छः मीटर, बीस मीटर और छब्बीस मीटर। देखिए क्वेश्चन को, क्वेश्चन में क्या बोला है, अट्ठारह आदमी बारह मीटर की सड़क को बीस दिन में खोद सकते हैं, ठीक है। बारह मीटर की सड़क है, उसे अट्ठारह आदमी अगर मिलकर खोदें तो बीस दिन में उसको खोद देते हैं। तो हमें बताना है पंद्रह आदमी नहीं, बारह आदमी पंद्रह दिन में कितने मीटर की सड़क खोद सकते हैं, ठीक है। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए हम एक फॉर्मूला लगाते हैं इसमें। देखिए हमें कुछ भी दिया हो क्वेश्चन में, जैसे आदमियों की संख्या, मैन मैन पावर दी हुई हो, इंटू दिन दिए हो, डे हो, इंटू टाइम दिया हो, टी दिया हो, ठीक है। और इस साइड में अगर दूसरी कोई इसके साथ क्वांटिटी हो तो उसमें भी हम ऐसे ही करते हैं, जैसे ये एम वन हो गया, ये डी वन हो गया, ये टी वन हो गया। अगर हमें इसके अपोजिट में इसी टाइप से कुछ आंसर निकालना हो कि कितने आदमी काम को इतने ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, जैसे बोला है बारह आदमी कितना कितनी लंबी सड़क खोद सकते हैं। देखिए इसके इक्वल ही करेंगे इसको हम, अपोन में रखेंगे हम डब्लू, मतलब वर्क, कितना वर्क कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, अट्ठारह आदमी, मैन पावर होगी अट्ठारह आदमी की, और दिन हो गए कितने, दिन हो गए बीस, ठीक है। टाइम का कोई जिक्र नहीं है, कितने घंटे काम करें, कितने मिनट काम करें, इस टाइप का कोई जिक्र नहीं है, तो इसको हम नेगलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर दिया हो तो इसको हम लगा सकते हैं इसमें, ठीक है। और देखिए बारह मीटर की सड़क है, टोटल वर्क कितना हो गया बारह मीटर, ठीक है। और इधर क्या करेंगे हम, इसके इस साइड क्या, क्या लिखते हैं इसमें, man power two into D two into T two upon में देखिए वर्क बताना है हम कितना वर्क कर सकते हैं, डब्ल्यू टू। अगर देखिए वर्क समान है तो डब्ल्यू को डब्ल्यू रख सकते हैं हम, लेकिन इसमें अलग अलग बताना है हमें, एक बारह मीटर की सड़क बता रहा है, एक बताना है हमें कितने मीटर की सड़क खोद सकते हैं। देखिए क्वेश्चन में जो डेटा दिया हुआ है उस डेटा को क्वेश्चन में रखेंगे और अपना आंसर निकालेंगे। देखिए पहली कंडीशन में क्या दिया हुआ है हमें, अट्ठारह आदमी गुणा कितने दिन में कर रहे हैं, बीस दिन में, ठीक है। और टोटल वर्क कितना उनका बारह मीटर, बारह मीटर की सड़क है, is equal to. देखिए दूसरा क्या दिया हुआ है, बारह आदमी, मैन पावर कितनी होगी बारह इंटू कितने दिन है पंद्रह दिन, और वर्क हमें बताना है। देखिए इस साइड का वर्क को मैं अब डब्ल्यू लिख देता हूँ, डब्ल्यू एक वर्क बताना है हमें, ठीक है। अब क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे इसको। देखिए इसे काटेंगे छः से, दो बार कटेगा ये, ये कटेगा छः से तीन बार, ठीक है। अब इस तीन से काट देंगे पंद्रह को कितनी बार, पाँच बार, ठीक है। और इस पाँच से काट देंगे बीस को कितनी बार, चार बार, ठीक है। और चार से काट देंगे बारह को कितनी बार, तीन बार, ठीक है। अब देखिए इस डब्ल्यू की मल्टीप्लाई इधर कर दूंगा मैं, is equal to इधर बचा हुआ है दो और जो तीन बचा हुआ है इसको, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ कर देंगे, तो डब्ल्यू is equal to कितना जाएगा छः। मतलब क्या है कहने का, जो बारह आदमी पंद्रह दिन में काम करेंगे वो कितने मीटर की सड़क खोद देंगे, छः मीटर की। ये इस क्वेश्चन का हमारा आंसर रहेगा, ठीक है दोस्तों। चलिए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे।
चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, आयत ए बी सी डी के विकर्ण विकर्ण ओ पर मिलते हैं, ओ पर मिलते हैं, ठीक है, ओ पर मिलते हैं। और क्या दिया हुआ है, A O is equal to three Z, three Z minus three Z minus एक minute, three Z minus eleven comma और ओ डी कितना दिया हुआ है, ओ डी दिया हुआ है टू जेड माइनस थर्टीन, ठीक है। तो हमें जेड का मान बताना है, जेड इज इक्वल टू क्या रहेगा क्वेश्चन में। ऑप्शन है इसके वन टू थ्री फोर, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन में ये दिया हुआ है एक आयत ए बी सी डी है, ए बी सी डी के जो विकर्ण है वो बिंदु ओ पर मिलते हैं। ए ओ की वैल्यू दी हुई है थ्री जेड माइनस इलेवन और ओ डी की वैल्यू दी हुई है टू जेड माइनस थर्टीन। तो हमें जेड की वैल्यू बतानी है कितनी रहेगी जेड की वैल्यू, ठीक है दोस्तों। चलिए करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व, निकाल लेंगे अपनी जेड की वैल्यू। देखिए मैं पहले आपको समझा देता हूँ आयत का क्या हिसाब किताब होता है। देखिए मान लीजिए आयत है कोई, ठीक है, ए बी सी डी। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, इसके आयत के जो विकर्ण होते हैं, विकर्ण इन्हें बोलते हैं, जो तिरछी लाइन होती है इनको ऐसे खींचे जाते हैं, जो कोने से कोने को मिलाते हैं उसको विकर्ण बोलते हैं इसके, ठीक है। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ पर ओ बिंदु है कोई, ओ पर काटते हैं मतलब ओ पर मिलते हैं, ठीक है। ए ओ की वैल्यू कितनी दी हुई है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की value three Z minus eleven, यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू हो गई है, ठीक है। और ओ डी कितना दिया हुआ है, टू जेड माइनस थर्टीन। देखिए आयत में क्या होता है, उसके विकर्ण की लंबाई, दोनों विकर्णों की लंबाई बराबर होती है, मतलब ओ से इधर का विकर्ण और ओ से इधर का विकर्ण, दोनों साइड का विकर्ण बराबर होता है, ठीक है। उस हिसाब से कर देंगे क्वेश्चन हम सॉल्व। देखिए क्या होगा इस क्वेश्चन में, A O is equal to O D, इसको इक्वल कर देंगे हम, क्योंकि जब जितनी लंबाई यहाँ से यहाँ तक की होगी उतनी यहाँ से यहाँ तक की भी होनी चाहिए इसमें, तभी तो विकर्ण होगा उसका कंप्लीट। देखिए करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। क्या दिया हुआ है, ए ओ की वैल्यू कितनी दी हुई है, three Z minus eleven is equal to two Z minus thirteen. Solve करेंगे, देखिए टू जेड को इधर लेकर आएंगे, कितना आ जाएगा, थ्री जेड माइनस हो जाएगा ये माइनस टू जेड। देखिए माइनस के तेरह प्लस के हो जाएगा ग्यारह जाकर, ठीक है। अब देखिए इधर कितना बचेगा जेड, शायद साइन की गड़बड़ हो रखी है। देखिए ये जो है इलेवन, ये इलेवन इधर प्लस का है, ठीक है, और इधर जाकर ये और ये थर्टीन भी प्लस का है। देखिए इधर प्लस का है, इधर जाकर हो जाएगा माइनस का, ठीक है। यहाँ देखिए कितना बचेगा हमारे पास, यहाँ बचेगा जेड इज इक्वल टू तेरह माइनस ग्यारह करेंगे कितना बचेगा दो, जेड की वैल्यू कितनी रहेगी मेरे पास दो, ऑप्शन नंबर बी। इस टाइप से जेड का मान आपको निकाल देना है। ये दोनों यहाँ पर प्लस के हैं।
चलिए दोस्तों चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। अगला क्वेश्चन है कि माया, कि माया एक किताब पढ़, पढ़ रही है, ठीक है, किताब में पढ़ रही है जिसमें साढ़े तीन सौ पेज है, ठीक है, साढ़े तीन सौ पेज हैं जिसमें से वह छत्तीस परसेंट पेज पढ़ चुकी है, ठीक है। हमें उन पेजों की संख्या बताओ जो उसने अभी तक पढ़े नहीं है, नहीं पढ़े हैं, ठीक है। ऑप्शन है इसके दो सौ पचपन, दो सौ चौबीस, दो सौ पचास, कॉमा दो सौ सत्तर, ठीक है दोस्तों। इस टाइप का क्वेश्चन है हमारे पास कि माया नाम की कोई लड़की है, वो एक किताब पढ़ रही है जिसमें साढ़े तीन सौ पेज हैं, ठीक है, और साढ़े तीन सौ में छत्तीस परसेंट पेज वो पढ़ चुकी है, तो हमें बताना है शेष कितने पेज बचे हैं जो उसे पढ़ने हैं अभी, ठीक है। बताइए क्या रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर, कितने पेज रहे हैं अभी शेष जिसको उन्हें उसे पढ़ने हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व, देखते हैं कि माया, कि माया को कितने पेज अभी शेष हैं जो पढ़ने हैं उसको करते हैं। देखिए क्वेश्चन को सॉल्व। क्वेश्चन में क्या बोला है कि माया कितने परसेंट पढ़ चुकी है। मा-, मान लीजिए किताब के पेज कितने थे, हंड्रेड परसेंट पेज थे, थे हंड्रेड परसेंट पेज, हंड्रेड परसेंट छत्तीस परसेंट पढ़ लिए, छत्तीस परसेंट पढ़ चुकी वो, ठीक है। बचे कितने होंगे, सौ माइनस छत्तीस करेंगे कितने बचेंगे हमारे पास, दस में छः गए चार, चार और इधर एक, इधर आ गया तो नौ, इधर से छः में आ जाएगा चौंसठ, कितना आ जाएगा, मतलब क्या है चौंसठ परसेंट पेज बचे हैं अभी, ठीक है। छत्तीस परसेंट पढ़ चुकी है और चौंसठ परसेंट बच रखे हैं अभी, ठीक है। देखिए कैसे निकाल लेंगे, टोटल पेज कितने हैं, साढ़े तीन सौ। अगर हम डायरेक्ट साढ़े तीन सौ का चौंसठ परसेंट निकाल दें तो देखिए कितना आंसर आता है हमारा। इतना ही काम करना था इसमें, साढ़े तीन सौ चौंसठ परसेंट निकाल कर अपना आंसर ले लेना था। देखिए करेंगे सॉल्व, इससे काट देंगे जीरो से। अब देखिए पाँच से काटेंगे, पाँच सत्ते होता है पैंतीस, पाँच दूनी होता है दस, ठीक है। अब दो से काट देंगे चौंसठ को कितनी बार कटेगा, बत्तीस बार। करेंगे मल्टीप्लाई, सात इंटू बत्तीस, सात दूनी चौदह, चौदह का चार, हासिल लगेगा एक, सात या इक्कीस और एक बाईस, दो सौ चौबीस। ये इस क्वेश्चन का हमारा आंसर रहेगा। चलिए दोस्तों चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, एक कार सत्तर किलोमीटर सत्तर किलोमीटर की दूरी पैंतीस किलोमीटर पर आवर की गति से तथा 120 किलोमीटर की दूरी 40 किलोमीटर पर आवर की गति से तय करती है, तो उसकी औसत चाल क्या रहेगी? औसत चाल औसत चाल बताओ। ऑप्शन लिख देता हूँ आपके लिए, तीस, चालीस, छत्तीस और अड़तीस। ठीक है दोस्तों, करिए क्वेश्चन को सॉल्व। एक कार सत्तर किलोमीटर की दूरी पैंतीस किलोमीटर पर आवर की चाल से चलती है और 120 किलोमीटर की दूरी वह 40 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलती है, तो हमें बताना उसकी चाल कितनी रहेगी, औसत चाल कितनी रहेगी। मतलब पूरी दूरी को उसने एक नॉर्मल स्पीड देखनी है हमें, कितनी एवरेज चाल रही होगी, तो पूरी दूरी को उसने कवर किया होगा, जिसमें औसत चाल बोलते हैं उसको। करिए क्वेश्चन को सॉल्व, बताइए आंसर अपना। चलिए करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। क्या रहेगा क्वेश्चन का आंसर? देखिए अगर हमें औसत चाल निकालनी है, औसत चाल के लिए फॉर्मूला क्या यूज करते हैं हम?
औसत चाल is equal to कुल दूरी बटे कुल समय। ये फॉर्मूला यूज होता है औसत चाल के लिए। इस फॉर्मूले में वैल्यू रखेंगे और अपना आंसर आराम से निकाल लेंगे, ठीक है। कुल औसत चाल is equal to कुल दूरी बटे कुल समय। देखिए इस फॉर्मूले, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें इस फॉर्मूले का भी यूज करना पड़ेगा समय निकालने के लिए। समय is equal to दूरी बटे चाल, इस फॉर्मूले का भी यूज होगा क्योंकि हमें दूरी दी हुई है और चाल दी हुई है तो हमें टाइम निकालना पड़ेगा। तब हम फॉर्मूले में कुल, कुल समय रखेंगे और कुल दूरी हमारे पास कितनी हो जाएगी, सत्तर प्लस एक सौ बीस, कितना हो जाएगा एक सौ नब्बे। कुल समय हमें निकालना पड़ेगा, तब इस क्वेश्चन का हम आंसर आराम से दे देंगे। चलिए देखते हैं, पहले निकालते हैं कुल समय। देखिए दूरी कितनी दी हुई है पहली कंडीशन में, सत्तर बटे पैंतीस, काटते हैं कितना आ जाएगा समय, दो आवर मतलब दो घंटे, ठीक है। इसी तरीके से दूसरी कंडीशन देखेंगे, कितना दिया हुआ है दूरी एक सौ बीस बटे चालीस, कितनी दी हुई है चालीस, काटेंगे कितना आ जाएगा तीन आवर, ठीक है। अब देखिए अब करेंगे क्वेश्चन में असली सॉल्व, क्या निकालना है औसत चाल। औसत चाल निकालने के लिए क्या करते हैं, कुल दूरी, कुल दूरी कितनी दी हुई है सत्तर और एक सौ बीस, कितना हो जाएगा सत्तर और एक सौ बीस हो जाएगा नब्बे, एक सौ नब्बे, ठीक है। और टोटल टाइम कितना है, देखिए दो घंटे और तीन घंटे, कितना हुआ पाँच घंटे, पाँच घंटे, ठीक है। डिवाइड करेंगे इसको, देखिए पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह तीन आ जाएगा, बचेगा कितना शेषफल, शेष बचेगा चार, ऊपर से उतारेंगे जीरो, पाँच अट्ठे चालीस, कितना आ जाएगा अड़तीस, अड़तीस किलोमीटर पर आवर, ये इसकी एवरेज चाल रहेगी, ऑप्शन नंबर डी। चलिए दोस्तों चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। देखिए अगला क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन मैं बोर्ड पर लिख देता हूँ, एक बटा दो इंटू चौदह इंटू दो बटे सात, ठीक है, प्लस नौ बटे चार माइनस दो बटे आठ, ठीक है। इसको सॉल्व करना है और आंसर बताना है। ऑप्शन क्या है इसके, एक दो तीन चार, ये ऑप्शन है। आपको इसको सॉल्व करना है इक्वेशन को और आंसर निकालना है, क्या आंसर रहेगा इसको सॉल्व कर कर, बताइए क्या आंसर रहेगा इसको सॉल्व कर कर। करिए आप सॉल्व।
चलिए करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है हमें, एक बटा दो गुणा चौदह गुणा दो बटे सात प्लस नौ बटे चार माइनस दो बटे आठ। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे इसको। देखिए सात से इसको काट देंगे, चौदह को कितनी बार कटेगा दो बार, और इस दो से काट देंगे इस दो को, कितना बचेगा यहाँ पर दो प्लस नौ बटे चार माइनस, देखिए ऊपर कितना है दो, नीचे आठ, काटेंगे इसको, इसको भी काट देंगे, कितना जाएगा एक बटा चार, कितना जाएगा पर एक बटा चार। देखिए अब क्या करेंगे, देखिए जब इनका दो संख्या होगा, दो जो भिन्न होती है दो, उनका अगर आधार सेम हो, जैसे चार यहाँ पर है चार यहाँ पर है, तो इनको हम डायरेक्टली जोड़ घटा सकते हैं। देखिए कैसे करेंगे, दो प्लस, देखिए आधार सेम है, चार यहाँ पर भी है चार यहाँ पर भी है, दोनों का दोनों भिन्न में आधार सेम है, ऊपर वाले को फिर डायरेक्ट घटा सकते हैं हम। कितना करेंगे हम, नौ माइनस एक बटे इन दोनों का एक बनाकर लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए दो प्लस, देखिए नौ में से गया कितना बचेगा आठ बटे चार, काटेंगे कितना आएगा दो, कितना आएगा दो, ये वाला दो प्लस एक दो यहाँ से आया दो, कितना जाएगा चार, इसका आंसर रहेगा चार, ऑप्शन नंबर डी। चलिए चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन सारे के सारे ही एग्जाम के रिपीटेड क्वेश्चन है, सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है आज के, इनसे आपको एग्जाम में फायदा होगा क्योंकि एग्जाम इसी टाइप के क्वेश्चन पूछ रहा है आपके। देखिए क्वेश्चन क्या है, पाँच सदस्यों के परिवार का औसत वजन, औसत वजन कितना है साठ के जी है, चालीस के जी वजन वाला एक सदस्य परिवार छोड़ देता है। तो नया औसत, नया औसत क्या रहेगा, ठीक है, नया औसत बताना है, नया औसत कितना रहेगा, ठीक है। ऑप्शन लिख देता हूँ आपके लिए, ऑप्शन है इसके, ऑप्शन लिख देता हूँ आपके लिए ऑप्शन। चलिए इसको डायरेक्ट क्वेश्चन करेंगे, उसके ऑप्शन मेरे पास है नहीं, ऑप्शन मेरे पास उपलब्ध नहीं है इसके, क्वेश्चन को डायरेक्ट सॉल्व करेंगे। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, पाँच सदस्यों के परिवार का औसत वजन साठ किलो है, ठीक है दोस्तों, कितना है साठ किलो वजन है उसका, ठीक है, साठ किलो वजन है। और क्या बोला है क्वेश्चन में, चालीस किलो वजन वाला एक सदस्य परिवार को छोड़ देता है, तो नया औसत क्या रहेगा, नया औसत हमें बताना है। बताइए नया औसत क्या रहेगा क्वेश्चन में, क्या रहेगा नया औसत।
इस क्वेश्चन को मैं आपको दो मेथड से कराऊंगा, एक होगा बेसिक मेथड और एक होगा एक ट्रिक वाला मेथड होगा। देखिए पहले देखते हैं अपना पहला मेथड। पहला मेथड जो बेसिक मेथड है उस मेथड से देखते हैं। देखिए क्या बोला है क्वेश्चन में, पांच सदस्यों का औसत कितना है साठ। ठीक है, क्वेश्चन में क्या बोला है, अगर इनका योग निकालें हम, आपको पता होगा औसत कैसे निकालते हैं हम, प्रेक्षणों का योग, योग बटे कुल संख्या, कुल संख्या। ठीक है, देखिए हमें औसत दिया हुआ है कितना, यहाँ से पहले मैं योग निकालूंगा डायरेक्ट इनका। देखिए औसत कितना दिया हुआ है साठ, मैं पूरा बेसिक मेथड से करके दिखाऊंगा आपको। इस टाइप से आप अगर बेसिक मेथड का यूज़ करोगे तो आप सारे के सारे क्वेश्चन आराम से बना लोगे। सबसे बेस्ट मेथड होता है बेसिक मेथड। ठीक है, औसत दिया हुआ है साठ, प्रेक्षणों का योग निकालना है मुझे। परिवार में सदस्य कितने हैं, सदस्य हैं पाँच। देखिए इस पाँच की मल्टीप्लाई इधर कर दूंगा मैं तो मेरे पास प्रेक्षणों का योग आ जाएगा, मतलब जो उनके सदस्य थे उनकी औसत वजन का योग आ जाएगा, मतलब टोटल मिलाकर पाँच के पाँच का कितना वजन था। देखिए कितना आएगा, इसकी मल्टीप्लाई इधर कर दूंगा तीन, तीन सौ, मतलब टोटल वजन पाँच सदस्यों का कितना था तीन सौ। ठीक है दोस्तों, अब क्वेश्चन में क्या बोला है, चालीस किलो वजन वाला एक सदस्य परिवार को छोड़ देता है। देखिए क्या करेंगे, तीन सौ माइनस चालीस करेंगे, कितना आ जाएगा दो सौ साठ। ठीक है, दो सौ साठ आ जाएगा, मतलब अब वजन कितना बचा दो सौ साठ, क्योंकि चालीस किलो वाले ने परिवार छोड़ दिया, बचा कितना दो सौ साठ। अब क्या करना है, देखिए एक सदस्य चला गया, पांच सदस्य पहले थे, एक सदस्य चला गया कितने बजे चार। अब क्या करेंगे, चार सदस्यों का औसत निकालना है हमें। टोटल वजन कितना हो गया दो सौ साठ बटे चार, सॉल्व करेंगे इसको, चार सिंह चौबीस, हासिल बचेंगे शेषफल कितने दो, ऊपर से उतारेंगे जीरो, और चार पंजे होता है बीस, कितना आएगा पैंसठ। ठीक है, और आंसर रहेगा इसका पैंसठ के जी। ठीक है, अब देखिए अब करेंगे अपना ट्रिक वाला मेथड, उससे कितनी आसान से इसको क्वेश्चन को कर लेंगे हम। देखिए ट्रिक वाले मेथड को भी देखेंगे एक बार हम। मैं आपको क्वेश्चन दो मेथड से करा रहा हूँ, दोनों ही मेथड आपको जो अच्छा लगे उसको, उससे आप एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व कर लेना। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला था, पांच सदस्यों का कितना दिया हुआ था साठ। ठीक है, और कितने, कितने वजन वाला कम हुआ, चालीस के जी वाला, चालीस के जी वाला चला गया। ठीक है, चालीस के जी वाला चला गया परिवार छोड़कर। देखिए थोड़ा यहाँ पर अजीब लग रहा है लिखा हुआ, सही से लिख देता हूँ इसको, चालीस के जी। ठीक है, चालीस के जी वाला परिवार छोड़कर चला गया। देखिए औसत कितना था साठ, मतलब क्या हुआ, कुछ एडजस्टमेंट कर कर एवरेज क्या बोलते हैं, एवरेज सारी संख्या को इक्वल इक्वल कर देना होता है। एवरेज का मतलब, मतलब जो भी संख्या है, जैसे कोई ये है पाँच सदस्यों का साठ है, किसी का इसमें साठ है पचास होगा, किसी का सत्तर होगा, किसी का नब्बे भी होगा, किसी का अस्सी भी होगा, किसी का चालीस भी होगा, इस टाइप से वजन होगा इनका। इनका जब टोटल योग निकाला और पाँच से डिवाइड करा, मतलब जितनी संख्या है उनका एक बन एक एवरेज निकाल कर रखा तो वो हमारा साठ है।
एवरेज इसको बोलते हैं, इस टाइप से मैंने आपको समझाने की कोशिश करी, ये वैल्यू नहीं होगी इसमें, असल में मैंने ऐसे ही मानी है वैल्यू आपको समझाने के लिए। उनका जो एवरेज है वो साठ दिया हुआ है क्वेश्चन में, ठीक है? और ये एवरेज से कितना कम है? चालीस कितना कम है एवरेज से? माइनस बीस, ठीक है? अब क्या करेंगे, माइनस बीस कम है मतलब ये बीस उसको किसी दूसरे बंदे ने दिया होगा, जो पाँच सदस्य हैं उनमें से किसी बंदे के एक्स्ट्रा और रखे होंगे बीस, उसने इसको दिया होगा, ठीक है? जब ये हट जाएगा तो वो अपना बीस वापस ले लेगा, तो बीस वापस ले लेगा तो क्या हो जाएगा, देखिए क्या करेंगे, जो ये बीस एक्स्ट्रा है ना, इस बीस को हम चार लोगों में बांट देंगे, क्योंकि एक बंदा चला गया, एक जो बंदा चार बजे चार में बांट देंगे, कितना जाएगा, चार बजे बीस, ठीक है? कि पहले कितना था, साठ, साठ औसत था, साठ प्लस पाँच कर देंगे, कितना जाएगा, पैंसठ, ठीक है? इस क्वेश्चन में इस टाइप के भी हम आइडिया लगा कर, कर सकते हैं क्वेश्चन को, क्वेश्चन इस टाइप से भी हो सकते हैं ये, लेकिन आपके लिए बेसिक मेथड बेस्ट रहेगा। एक्सपर्ट बन जाइए आप तो इस टाइप के क्वेश्चन को उड़ा दोगे हवा में। बस अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, क्वेश्चन सारे हवा में उड़ेंगे। जुड़े रहिए, जुड़े रहिए हमारे साथ, हमारे चैनल के साथ, हम आपको मैथ्स का तो उस्ताद बना देंगे। चलिए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इधर लिख देता हूँ question, x plus y is equal to दिया हुआ है फाइव, ठीक है, और x y is equal to दिया हुआ है टेन। हमसे क्या पूछा है, x square plus y square is equal to क्या रहेगा। ऑप्शन है तीन, चार, पाँच और दो। बताइए क्या रहेगा x square plus y square. चलिए करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व। क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे चलिए देखते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। आप सभी ने फॉर्मूला पढ़ा होगा एक्स प्लस वाई का whole square is equal to x square plus y square plus two a b. इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर निकाल लेंगे हम। देखिए एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी दी हुई हमें, पाँच, मतलब पाँच का square plus x square is equal to है यहाँ पर x square plus y square plus two a b की वैल्यू कितनी दी है दस, दो गुणा दस कर देंगे इसको, ठीक है। देखिए पच्चीस is equal to x square plus y square plus ये हो जाएगा बीस। देखिए अब क्या करेंगे, इस बीस को उठाकर इधर ले आएंगे, पच्चीस माइनस बीस, पक्षांतर कर देंगे तो चिन्ह बदल जाएगा, प्लस का था इधर आकर माइनस का हो जाएगा, x square plus y square. देखिए यहाँ पर बचेगा पाँच is equal to x square plus y square, मतलब x square plus y square की वैल्यू कितनी आ रही है हमारी पाँच, ऑप्शन नंबर सी।
चलिए चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत ज्ञात करो। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन क्या है इसके, ग्यारह, दस, बारह और पंद्रह। ठीक है, ये ऑप्शन दिए हुए हैं। प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत बताना है हमें क्वेश्चन में। करिए आप सॉल्व। चलिए करते हैं क्वेश्चन सॉल्व। क्वेश्चन में क्या बोला है, प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याएं। प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याएं कितनी होंगी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, यही होंगी पांच प्रथम प्राकृतिक संख्याएं। इनके वर्गों का औसत निकालना है। वर्गों का औसत कैसे निकालेंगे, एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ और चार का वर्ग सोलह और पाँच का वर्ग पच्चीस। देखिए अब इनको जोड़ देंगे हम, कितना हो जाएगा, एक और चार पाँच, पाँच और नौ चौदह, चौदह और सोलह तीस, तीस और पच्चीस कितना हो जाएगा, पचपन, पचपन। टोटल संख्या कितनी है, पचपन, एक दो तीन चार पाँच, कितना पच पाँच, कितना जाएगा ग्यारह। इस क्वेश्चन का आंसर कितना रहेगा, ग्यारह। आपको मैंने पिछले क्वेश्चन में फॉर्मूला बताया था औसत निकालने का, प्रेक्षणों का योग बटे प्रेक्षणों की संख्या। प्रेक्षणों का योग आया हमारे पास ग्यारह और संख्या कितनी थी पाँच, इसका आंसर रहेगा ग्यारह। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, ए अनुपात बी अनुपात सी is equal to क्या दिया हुआ है, तीन अनुपात चार अनुपात आठ। ठीक है, और A plus B plus C इसकी वैल्यू कितनी दी हुई है, पच्चीस पैंसठ। ठीक है, तो हमें बताना है ए is equal to क्या रहेगा, ए की वैल्यू बतानी है। ऑप्शन क्या है, पाँच सौ तेरह, एक सौ इकहत्तर और पाँच सौ पच्चीस और तीन सौ बयालीस। ठीक है, ए की वैल्यू बतानी है हमें। ए बी सी का अनुपात दिया हुआ है तीन चार आठ और ए प्लस बी का योग कितना दिया हुआ है, पच्चीस पैंसठ। ठीक है, हमें ए की वैल्यू बतानी है। देखिए क्या करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ए अनुपात बी अनुपात सी दिया हुआ है कितना, तीन तीन चार और आठ, इतना दिया हुआ है।
इनके साथ ना मैं अपनी मर्जी से एक्स मान लेता हूँ, एक्स मान लेता हूँ, कोई इसके साथ अचर वैल्यू लगा दी मैंने, एक्स मान ली, ठीक है। देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, A B C, A plus B plus C कितना दिया पच्चीस सौ पैंसठ। देखिए क्या करेंगे हम, तीन एक्स प्लस चार एक्स प्लस आठ एक्स कितना हो जाएगा जोड़कर इनको, बारह और तीन पंद्रह एक्स हो जाएगा ये। इसको डायरेक्ट इसके इक्वल कर देंगे, मतलब ये भी हो गया इनका, ये अनुपात में योग निकाला हमने, वो हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग योग दिया हुआ है, कितना योग रहेगा इनका, पंद्रह एक्स हमारे अनुपात का योग है और उसके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना योग है इसका, पच्चीस पैंसठ, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू निकालेंगे यहाँ से हम, पच्चीस पैंसठ डिवाइड बाय पंद्रह करेंगे, पंद्रह एकम पंद्रह बचेगा दस, ऊपर से उतारेंगे छः, पंद्रह छः के नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच बचेगा एक, ऊपर से उतारेंगे पाँच, पंद्रह एकम पंद्रह, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई वन सेवेंटी वन, ठीक है। हमसे किसकी वैल्यू पूछी थी, ए की वैल्यू। देखिए ए के साथ कितना है थ्री एक्स, ए की वैल्यू कितनी है थ्री एक्स, दोनों साइड अगर मैं थ्री थ्री से इंटू कर दूँ तो मेरे पास थ्री एक्स की वैल्यू हो जाएगी, कितना जाएगा तीन सात इक्कीस, बचेगा दो पाँच, पाँच सौ तेरह, ऑप्शन नंबर ए। ये हमारी क्वेश्चन में ए की वैल्यू रहेगी। चलिए चलेंगे अपने मैथ के आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ, इसके बाद करेंगे अपने रीजनिंग का क्वेश्चन। मैथ का रहने वाला है हमारा आखिरी क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है हमारा, छत्तीस चौवन बहत्तर का एलसीएम नहीं एचसीएफ, एचसीएफ, ठीक है, एचसीएफ बताना है इनका। एचसीएफ ऑप्शन क्या दिया है, आठ अट्ठारह तीन छः और बारह, ठीक है। इसको साफ कर देता हूँ मैं। बताइए छत्तीस चौवन बहत्तर का एचसीएफ कितना रहेगा, ऑप्शन है आपके पास अट्ठारह तीन सोलह, अट्ठारह तीन छः और बारह। बताइए क्या रहेगा छत्तीस चौवन बहत्तर का एचसीएफ। चलिए बता देता हूँ मैं आपको, एचसीएफ निकालने का सबसे सिंपल मेथड ये वाला होता है, ऐसे लाइन खींचो, ऐसे बनाओ एक, छत्तीस कॉमा चौवन कॉमा बहत्तर, ऐसे लिखो इसको। देखिए ऐसा टेबल ढूंढना है जिससे तीनों डिवाइड हो जाएंगे। तीनों डिवाइड किससे होंगे, देखिए पहले मैं इन्हें दो से डिवाइड करके देखता हूँ, दो से हो जाएंगे क्या, दो से छत्तीस कितने हो जाएगा अट्ठारह बार, चौवन जाएगा सत्ताईस बार और बहत्तर जाएगा चौबीस बार। देखिए अब फिर से ऐसी संख्या ढूंढूंगा जिससे तीनों डिवाइड हो जाए आराम से। तीनों किससे डिवाइड हो जाएंगे, तीनों तीन से डिवाइड हो जाएंगे आराम से। तीन से करूंगा मैंने, छः बार जाएगा, नौ बार जाएगा और जाएगा आठ बार। देखिए अब क्या फंस गया यहाँ पर, अब देखिए जो तीन संख्याएं आई तीनों में से ना ये दो तो तीन से कट जाएंगी और ये तीन से नहीं कटेगी, मतलब क्या हुआ एक संख्या अलग आ गई, बाकी दो संख्या कटने लायक हो गई। देखिए जहाँ तक ये दोनों संख्या जो जितना भी डेटा दिया हुआ है हमें, जो तीन संख्याएं दी हुई हैं जहाँ तक तीनों एक ही टेबल से कट रही हैं, ठीक है, वहाँ तक की मल्टीप्लाई हमें कर देनी है। देखिए पहले दो से तीनों कट गई, फिर तीन से तीनों कट गई। अब क्या करेंगे, एचसीएफ निकालने के लिए इन दोनों की मल्टीप्लाई कर देंगे। कितना जाएगा मल्टीप्लाई कर छः, मतलब एचसीएफ कितना रहेगा इसका छः, ठीक है। अगर मेरे से कभी क्वेश्चन में इसका एलसीएम भी पूछ लिया जाए, एलसीएम, एलसीएम भी क्वेश्चन पूछ ले मेरे से, तो मैं एलसीएम कैसे बताऊंगा इसका। देखिए अब क्या हुआ, अब क्या करूंगा मैं इसको यहीं से आगे बढ़ाऊंगा थोड़ा, मैं इसको इसको मैं फिर से तीन से डिवाइड करूंगा, तीन से जाएगा दो बार, ये जाएगा तीन से तीन बार, ये जाएगा आठ बार, आठ ऐसा का ऐसे उतार देंगे नीचे, ठीक है। अब देखिए पहले मैं टिक मार देता हूँ एच सी एफ के लिए, एच सी एफ रहेगा छः। अब देखिए अब यहाँ पर दो संख्या ऐसी मिली जो दो से कटेंगे हमारी, को ऐसे दो से एक बार जाएगा, तीन बचेगा, ये आठ बचेगा, ठीक है। आठ का जब दो से करेंगे कितना बचेगा, चार बार। अब देखिए एलसीएम कैसे निकालेंगे हम। एलसीएम निकालने के लिए ना हम इस दो की मल्टीप्लाई दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा दो गुणा एक वाला तीन गुणा चार, इनकी मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा एच सी एफ निकल जाएगा। करेंगे मल्टीप्लाई, देखिए दो तिया छः, छः तिया अट्ठारह, अट्ठारह तिया छत्तीस, छत्तीस तिया एक सौ आठ और एक सौ आठ, छत्तीस तिया एक सौ आठ होते हैं, और एक सौ आठ इंटू चार करेंगे कितना आएगा हमारे पास, एक सौ आठ इंटू चार करेंगे, चार बत्तीस का दो हासिल लगेंगे तीन और चार, चार सौ बत्तीस ऐसी संख्या होगी जो छत्तीस चौवन बहत्तर का एलसीएम होगी, ठीक है। मैंने आपको एच सी एफ निकालना बता दिया, एलसीएम भी निकालना बता दिया, ठीक है। आप क्वेश्चन आपके पास कैसा भी आ जाए आप आराम से कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब करेंगे अपनी रीजनिंग। मैथ्स के क्वेश्चन हमने कर लिए बहुत, अब करेंगे रीजनिंग के क्वेश्चन। एक मिनट का टाइम दीजिए मुझे। चलिए दोस्तों करते हैं अपने रीजनिंग के क्वेश्चन स्टार्ट। मैं पहला क्वेश्चन लिखूंगा यहाँ पर। रीजनिंग के क्वेश्चन को मैं आपको डायरेक्ट पैटर्न बताऊंगा, क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, क्या सीरीज फॉलो हो रही है उसमें। मैं ऑप्शन बहुत ही कम ऑप्शन के होंगे क्वेश्चन के दूंगा, जिस क्वेश्चन में ऑप्शन की जरूरत होगी मैं उसी क्वेश्चन में आपको ऑप्शन दूंगा रीजनिंग के। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एनिमल। एनिमल, इसको कोड क्या, इसको क्या कोड लिखा गया है, इसका कोड लिखा गया है I N A, I N A L A M, ठीक है। यहाँ पर एम है कोने में, मैं स्टार्टिंग से शुरू से लिया थोड़ा थोड़ा करके, थोड़ा गैप कम कर दूंगा, ए एम, ठीक है। एनिमल को ये लिखा गया है, हमें बताना है सैंपल का code S A M P L E, sample का कोड हमें बताना है, सैंपल का कोड क्या रहेगा। ऑप्शन नहीं दूंगा, डायरेक्ट पैटर्न समझाऊंगा क्वेश्चन का, एक बार आप दिमाग लगा लीजिए क्या पैटर्न है क्वेश्चन में लगा हुआ।
चलिए देखते हैं क्वेश्चन को इधर लिख देते हैं हम। A N I M A L animal, इसका कोड क्या लिखा हुआ है? I N A L A M, ठीक है। बताना किसका है? बताना है सैंपल का, S A M P L E, sample का कोड हमें बताना है। देखिए क्या हुआ है क्वेश्चन में, देखिए ए आ गया यहाँ पर तीसरे नंबर पर, आई आ गया पहले नंबर पर और एन आ गया यहाँ पर। मतलब अगला भी चेक कर लेते हैं, अगले तीन में क्या हुआ है, एम यहाँ पर आ गया है, एल यहाँ पर आया है और ए आया है बीच में, ठीक है। क्या हो रहा है, मतलब तीन तीन की, तीन तीन का पैटर्न तीन तीन लिए हुए हैं, तीन तीन में तोड़ा हुआ है और उनकी जगह बदली गई है। देख लीजिए आप, एनिमल को ही उल्टा पुल्टा करके नीचे बना दिया उसका कोड। इसी टाइप से हम सैंपल का कोड बना देंगे, इस तीन में डिवाइड करेंगे इसको, एम को लाएंगे सबसे आगे और एस को लाएंगे सबसे लास्ट में तीसरे नंबर पर और ए आ जाएगा बीच में। इसी टाइप से अगले दिन पकड़ेंगे, ई को लाएंगे पहले और एल को लाएंगे बीच में और पी जाएगा लास्ट में। क्या बनेगा कोड इसका? M A S E L P, ये सैंपल का कोड रहेगा। इस टाइप से हम सैंपल को लिख सकते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन लिख देता हूँ मैं बोर्ड पर इधर, C A N D L E, candle दिया हुआ है, कैंडल को क्या लिखा हुआ है? Three one fourteen four twelve और पंद्रह, ये सबको पूरा एक लाइन में है, ठीक है। और डार्क को लिखा गया है डी ए आर के, डार्क को क्या लिखा गया है क्वेश्चन में? डार्क लिखा गया है चार एक अट्ठारह और ग्यारह, ठीक है। और कोड किसका बताना है? लाइट का, L I G H T, light का कोड हमें बताना है, ठीक है। इसको साफ कर देता हूँ मैं, लगाइए आप दिमाग, लाइट का कोड क्या रहेगा, कोड बताइए लाइट का, लाइट का कोड क्या रहने वाला है। चलिए बनाते हैं कोड, इधर लिख देता हूँ पहले C A N D L E, candle का कोड क्या दिया हुआ है? तीन एक चौदह चार बारह और पंद्रह, ठीक है। इसी टाइप से डार्क को भी लिख देता हूँ पहले इधर मैं, डी ए आर के, डार्क का क्या कोड बताया हुआ है? चार एक अट्ठारह और ग्यारह, ठीक है। लाइट का हमें बताना है, L A L I G H T, light, इसका कोड हमें बताना है। देखिए पहले ऊपर वाला पैटर्न पता कर लगाएंगे। देखिए सबसे पहले कैंडल की मैं नंबरिंग करूंगा, सी आता है नंबर तीन पर, ए आता है नंबर एक पर, एन आता है नंबर चौदह पर, डी आता है नंबर चार पर, एल आता है नंबर बारह पर और ई आता है नंबर पाँच पर। देखिए क्या इस टाइप की हमें नंबरिंग कोडिंग मिल रही है कुछ?
देख लीजिए एक बार, क्या इस टाइप की कोडिंग मिल रही है कुछ। देखिए यहाँ पर ये पाँच है, ई की वैल्यू यहाँ पर पाँच है, पंद्रह नहीं है, पाँच है ये, ठीक है। क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी। देखिए क्या हुआ है, सी की जगह पर सी की वैल्यू आ गई, तीन आ गया, ए की ए की वैल्यू आ गई, एन की जगह पर चौदह आ गया पूरा, ठीक है, डी की जगह पर चार आ गया, एल की जगह पर बारह आ गया और ई की जगह पर कितना आ गया, पाँच आ गया। मतलब जो इनकी एक्चुअल नंबरिंग है वही लिखी गई है, ठीक है। डार्क में भी चेक कर लेते हैं, डी होता है नंबर चार पर, ए होता है नंबर एक पर, आर होता है अट्ठारह पर और के होता है नंबर ग्यारह पर। देखिए चार, एक, अट्ठारह और ग्यारह, ठीक है। इस हिसाब से हम लाइट की नंबरिंग बना देंगे। देखिए कितना होता है, एल होता है बारह पर, आई होता है नंबर नाइन पर, जी होता है नंबर सेवन पर, एच एट पर और टी होता है नंबर बीस पर। क्या बनेगी कोडिंग्स की, बारह, नौ, सात, आठ और बीस। इस क्वेश्चन का हमारा आंसर रहेगा, ठीक है दोस्तों। चलिए चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। सारा ही मिटा देता हूँ, एक बार लिखूंगा क्वेश्चन, डबल डबल लिखना पड़ रहा है क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन लिख देता हूँ मैं आपके लिए अगला, क्या दिया हुआ है, ए डी जेड, ठीक है, जी जे ई, ठीक है। और अगला क्या दिया हुआ है, अगला दिया हुआ है M P L comma S V R, ये दिया हुआ है। और अगला हमें बताना है, अगला क्या आएगा सीरीज में, ऑप्शन है इसके X B Y comma X Y B comma Y X, Y X B comma Y B X, ठीक है। ये ऑप्शन दिए हुए हैं चार, ठीक है। और ऊपर सीरीज दी हुई है हमें A D Z G J E M P L S V R. अगला बताना है, अगला लेटर क्या रहेगा। चलिए दोस्तों करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व। क्या रहेगा क्वेश्चन का आंसर। देखिए एक एक लेटर पकड़ेंगे और एक एक लेटर बनाएंगे आराम से। पहले देखिए पहले पकड़ेंगे हम ए को, ए से हुआ जी और जी से हुआ एम, एम से हुआ एस। देखते हैं कि किस तरह से बना हुआ है। देखिए ए होता है नंबर एक पर, ये होता है नंबर सात पर, और ये होता है नंबर तेरह पर, और ये होता है नंबर उन्नीस पर। देखिए कितना हुआ है यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में, प्लस सिक्स, फिर यहाँ से यहाँ तक प्लस सिक्स, ठीक है, फिर यहाँ से यहाँ तक प्लस सिक्स। देखिए अगला लेटर बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उन्नीस से प्लस छः करना पड़ेगा। उन्नीस प्लस छः कितना हो जाएगा, पच्चीस। पच्चीस नंबर होता है हमारा वाई, पहला लेटर में मिल गया, ठीक है। अब पकड़ेंगे अगला लेटर, देखते हैं अगला लेटर कैसे करेंगे हम। देखिए अगला लेटर है डी, डी से जे हुआ, जे से पी हुआ और पी से हुआ है बी। देखते हैं कैसे हुआ। डी होता है नंबर चार पर और जे होता है नंबर दस पर और पी होता है नंबर सोलह पर और बी होता है नंबर बाईस पर। देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, देखिए यहाँ से यहाँ तक कितना हुआ है, प्लस छः हुआ है। यहाँ से यहाँ पर भी प्लस छः हुआ है, यहाँ से यहाँ पर भी प्लस छः हुआ है। अगर अब मैं बाईस प्लस छः करूँ तो कितने पर पहुँचूंगा मैं, बाईस प्लस छः करूँगा तो मैं अट्ठाईस पर पहुँचूंगा। अट्ठाईस पर पहुँचने के लिए अट्ठाईस पर नंबर कौन सा होता है, अगर हम सत्ताईस पर ए को लें, छब्बीस के बाद जेड छब्बीस पर होता है, सत्ताईस पर फिर से ए को रिपीट कर दें और अट्ठाईस पर फिर कितना आएगा हमारा, अट्ठाईस पर आएगा हमारा बी। मतलब अगला वर्ड मिल गया हमें बी। देखिए कौन कौन सा ऑप्शन खत्म हो रहा है हमारा, ये वाला ऑप्शन खत्म, ये वाला ऑप्शन खत्म, ये वाला ऑप्शन खत्म, ऑप्शन रहेगा हमारा ये वाला। एक मिनट, पहली सीरीज कितना हो रहा था पहली सीरीज में, एस प्लस छः, उन्नीस प्लस छः वाई, एक मिनट दोस्तों, Y X Y B X. देखिए देखिए पहला वर्ड कितना है हमारा हमारे पास, देखिए कोई सा भी ऑप्शन भी खत्म नहीं करेंगे हम, अगला वर्ड ही पता लगाएंगे पहले, उसके बाद लगाएंगे आंसर क्या रहेगा हमारा। देखिए अब अगला वर्ड पकड़ेंगे, तीसरा वर्ड, ठीक है, तीसरा वर्ड पकड़ेंगे अब हम। तीसरे वर्ड कैसे पकड़ेंगे हम, देखिए जेड से हम जाएंगे ई पर, फिर ई से जाएंगे एल पर और एल से जाएंगे आर पर। देखिए जेड होता है नंबर छब्बीस पर और ई होता है नंबर पाँच पर, ठीक है, एल होता है नंबर बारह पर और आर होता है कितने पर, आर होता है हमारा नंबर अट्ठारह पर, ठीक है दोस्तों। देखिए क्या हुआ यहाँ पर, छब्बीस, छब्बीस से यहाँ पर जाने के लिए कितना करा होगा हमने, ई पर जाने के लिए छब्बीस से ई पर जाएंगे जब हम कितना प्लस करेंगे, ई नहीं है दोस्तों, ये एफ, एफ लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर कितना आएगा, छः आ जाएगा ये, ठीक है, छः नंबर हो, छब्बीस से एफ पर जाएंगे कितना करेंगे, प्लस छः करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर भी प्लस छः हुआ है और यहाँ पर भी कितना हुआ है, प्लस छः हुआ है, ठीक है। इसमें भी क्या हो रहा है, प्लस छः। अगर मैं अट्ठारह में प्लस छः करूँ तो कहाँ पहुँचूंगा मैं, अट्ठारह में प्लस छः करूँगा पहुँचूंगा मैं चौबीस पर। चौबीस नंबर पर क्या होता है, चौबीस नंबर पर होता है एक्स, ये इसका आंसर रहेगा हमारा। कौन सा ऑप्शन है, Y B X, option number D, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी इसका हमारा आंसर रहेगा। चलिए देखेंगे अपना अगला क्वेश्चन। और भी करना, चलिए क्वेश्चन लिखते हैं अब। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? S U N sun, sunset, S E T, sunset को क्या दिया हुआ है? सनसेट को दिया हुआ है T V, T V O F, T V F U, ठीक है। सनसेट का कोड ये दिया हुआ है, ठीक है। और किसका बताना है? सनराइज का, S U N R I S E, sunrise का कोड हमें बताना है। डायरेक्ट पता लगाएंगे कोड का क्या हुआ है कोड में। चलिए आप बताइए एक बार, उसके बाद बताऊंगा फिर मैं। चलिए देखते हैं सनसेट को कैसे बनाया होगा। देखिए नंबरिंग करेंगे पहले इसकी। एस होता है उन्नीस पर, यू इक्कीस पर, एन चौदह पर, एस फिर से उन्नीस पर, ई पाँच पर, टी हो जाएगा बीस पर, ठीक है। इस साइड भी टी बीस पर, बी हो जाएगा बाईस पर, ओ हो जाएगा पंद्रह पर, टी हो जाएगा बीस पर और एफ हो जाएगा छः पर और यू हो जाएगा इक्कीस पर। देखिए क्या हुआ है, उन्नीस से बीस हो गया, कितना हुआ है? प्लस वन हुआ है। इक्कीस से बाईस हो गया, कितना हुआ है? प्लस वन हुआ है। चौदह से पंद्रह हुआ है, प्लस वन हुआ है। और उन्नीस से फिर से बीस हुआ है, प्लस वन हुआ है। ई से पाँच से छः हो गया, प्लस वन हुआ है। और टी से बीस से इक्कीस हो गया, कितना हुआ है? प्लस वन हुआ है। क्या हो रहा है सीरीज में? प्लस वन कर रहे हैं, हर लेटर में प्लस वन कर अगला कोड उसका बन रहा है, ठीक है। सनराइज का भी ऐसे बना देंगे, एस में प्लस वन करेंगे, नंबर लेता हूँ उन्नीस, इक्कीस, चौदह, अट्ठारह, नौ, उन्नीस और पाँच। देखिए क्या करना है, प्लस वन करना है। देखिए उन्नीस में प्लस वन करूँगा कितना बनेगा? बीस। इक्कीस में प्लस वन करूँगा कितना हो जाएगा? बाईस। और चौदह में पंद्रह, प्लस वन अट्ठारह प्लस वन उन्नीस और नौ में प्लस वन करूँगा दस हो जाएगा और उन्नीस में एक करूँगा बीस हो जाएगा और पाँच, पाँच में करूँगा एक छः हो जाएगा। अब देखिए कौन सा नंबर किस पे आता है, देखते हैं इसको। बीस नंबर पर आता है टी, बाईस पर आता है वी और पंद्रह पर आता है ओ, उन्नीस पर आता है एस, ठीक है। और दस, दस नंबर पर आता है जे, बीस पर आता है फिर से टी और छः पर आता है एफ। ये हमारा सनराइज का कोड रहेगा, ठीक है दोस्तों। आशा करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में चार लेटर दिए हुए हैं, H E H E I N, ठीक है। हमें क्या बताना अलग कौन सा है, अलग लेटर छांटना है, ठीक है। ऑप्शन भी देता हूँ मैं आपको, एच, चारों ही ऑप्शन रहेंगे, इनमें से अलग बताना है आपको, अलग लेटर कौन सा रहेगा। बताइए अपना अलग लेटर कौन सा रहेगा इसमें। एच ई एन आई में अलग लेटर छांटना है, अलग लेटर कौन सा रहेगा, कौन सा इसमें अलग अलग रहेगा।
चलिए बताता हूँ मैं आपको अलग कौन सा रहेगा। देखिए एच को लिखने के लिए क्या करते हैं हम, एच को लिखने के लिए सबसे पहले एक डंडी ये खींचते हैं, फिर एक डंडी ये खींचते हैं, एक डंडी खींचते हैं, मतलब कितनी हो गई एच में डंडियाँ, तीन हो गई, तीन डंडियाँ हो गई, ठीक है। इसी टाइप से ई को देखेंगे हम, ई में डंडी खींचने के लिए कितनी करते हैं, एक डंडी ये खींचेंगे ई में, एक ये, एक ये, एक ये, कितनी हो गई ई में, ई में हो गई चार। और आई में क्या करेंगे हम, आई में एक ऐसे खींचते हैं, एक ऐसे खींचते हैं, एक ऐसे खींचते हैं, कितनी हो जाएगी आई में, आई में भी हो जाएंगी तीन, ठीक है। और एन में कैसे करते हैं हम, एन में एक ऐसे खींची, एक ऐसे खींची, एक ऐसे खींच दी, बन गया हमारा एन। एन में कितनी खींची हमने, तीन। मतलब देखिए, देखिए एच आई और एन, इन्हें हमें बनाने के लिए तीन डंडियों का यूज़ करना पड़ता है, मतलब तीन लाइनों का यूज़ करना पड़ता है। अकेला इसमें ई एक ऐसा है जिसको चार डंडियों का यूज़ करना पड़ता है, मतलब इसका आंसर क्या रहेगा, ई। ई इसमें अलग रहेगा, ई को ई रहेगा सबसे अलग। ये क्वेश्चन हमें बताना था, कितना सिंपल क्वेश्चन था ये। चलिए देखेंगे अपना अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन में क्या है अगला, C L O C K, clock को क्या लिखा हुआ है, क्लॉक को लिखा हुआ है चार तेरह सत्रह चार बारह, क्लॉक को ये लिखा हुआ है, हमें बताना है फ़ोन को, P H O N E, phone को हमें बताना है, फ़ोन क्या रहेगा इसमें, ठीक है दोस्तों, फ़ोन का कोड हमें बताना है, ठीक है। देखिए कैसे करेंगे क्वेश्चन सॉल्व हम, नंबरिंग लिखेंगे पहले क्लॉक की, क्लॉक सी होता है नंबर तीन पर, एल होता है नंबर बारह पर, और ओ होता है नंबर पंद्रह पर, सी होता है नंबर तीन पर, के होता है नंबर ग्यारह पर, ठीक है दोस्तों। देखिए देखते हैं इसकी नंबरिंग, देखिए तीन से चार कर दिया इसने, प्लस वन कर दिया, बारह से तेरह कर दिया, कितना कर दिया, प्लस वन कर दिया, फिर से पंद्रह से सत्रह कर दिया। देखिए इसमें या तो हम एक फंडा लगा सकते हैं, ओ है वोवल्स, वोवल्स में प्लस दो का रखा होगा, या फिर क्या कर सकते हैं, ओ देखिए इसमें सेंटर का वर्ड है, सेंटर के वर्ड में इसने दो प्लस कर दिया, प्लस कितना कर दिया, प्लस दो, प्लस वन, प्लस वन, ठीक है। और सी में देखिए फिर से प्लस वन करा है इसने, और फिर देखिए के में, के से बारह पर चला गया, प्लस वन करा, मतलब क्या हुआ, जो नंबरिंग है इनकी, इसमें प्लस वन का रखा है और बीच में एक या तो ओ में वोवल्स के हिसाब से प्लस टू का रखा है इसने, या फिर कर रखा है नंबर, नंबर जो सेंटर में है, सेंटर वाले वर्ड में प्लस टू का रखा है, उस हिसाब से कोड बना देंगे हम इसका। या तो वोवल्स में प्लस दो करेंगे, वोवल्स है इसमें, वोवल्स है और सेंटर में भी ओ ही है, मतलब क्या करेंगे, ओ जो सेंटर में वर्ड है उसमें प्लस दो कर देंगे और फोन का कोड आराम से बना लेंगे। देखिए कैसे बनाएंगे, पी होता है नंबर सोलह पर, एच होता है आठ पर, ओ पंद्रह पर, एन होगा चौदह पर और ई होगा पाँच पर। अब देखिए कोड बनाएंगे, पी में प्लस वन करेंगे कितना जाएगा सत्रह, आठ में नौ, पंद्रह, सेंटर में ओ कर देंगे सत्रह, कर, कितना कर देंगे सत्रह, प्लस टू कर देंगे, सेंटर वाले में ऊपर प्लस टू रखा है, देखिए ओ से सत्रह रखा है, पंद्रह से सत्रह रखा है, प्लस टू, चौदह में प्लस वन करेंगे पंद्रह और पाँच में प्लस वन करेंगे छः, कितना हो जाएगा सत्रह नौ सत्रह पंद्रह छः, ठीक है दोस्तों।
चलिए दोस्तों करते हैं अपना आज का आखिरी क्वेश्चन, इसके बाद करेंगे अपनी क्लास को समाप्त। आज का आखिरी क्वेश्चन रहेगा ये, क्या रहेगा हमारा क्वेश्चन? क्वेश्चन में दिया हुआ है B I R D bird, इसको क्या लिखा हुआ है, इससे अगला कोड क्या है, डी एम टी जी, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है। और अगला कोड क्या है, एच यू एक्स एम, और अगला क्या है, अगला है J Y P, J Y Z P. हमें इस जगह पर बताना है इस जगह पर क्या रहेगा, ठीक है। बताइए, लगाइए सीरीज का पता। मैं ऑप्शन लिख देता हूँ आपके लिए उस क्वेश्चन के, क्या ऑप्शन रहेंगे इस क्वेश्चन के। क्वेश्चन के ऑप्शन रहेंगे F R U J, F R W J और एफ क्यू डब्ल्यू जे और एफ क्यू वी जे। बताइए क्या ऑप्शन रहेगा क्वेश्चन का। चलिए करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। देखिए पहला वर्ड पकड़ेंगे इसका, एक एक कर वर्ड का पता लगाएंगे, इस हिसाब से इसका आंसर बना देंगे। देखिए यहाँ पर क्या हुआ, बी से डी हुआ है, कितना हुआ है, प्लस टू हुआ है, ठीक है, प्लस टू हो गया यहाँ पर, बी से डी, ठीक है, प्लस टू हो गया। अब देखिए अगला लेटर हमें पता नहीं है, ठीक है, जो लास्ट के दो दिख, दिख रहे हैं इसमें देख लेते हैं क्या हुआ है। इसमें जे से एच से जे हो गया, कितना हुआ है यहाँ पर, प्लस टू हुआ। देखिए क्या हुआ है, यहाँ पर भी प्लस टू हुआ है, यहाँ पर भी प्लस टू है, मतलब क्या हुआ, पहला लेटर पता करने के लिए हमें प्लस टू करना पड़ेगा। अगर डी में प्लस टू करूँ मैं, कितना हो जाएगा, डी प्लस टू, चार प्लस दो छः हो जाएगा, मतलब पहला वर्ड छः पर रहेगा, छः नंबर का, और क्या रहेगा, एफ रहेगा पहला वर्ड, ठीक है। अगला वर्ड पता करते हैं, देखिए इसको मिटा देता हूँ पहले अब थोड़ा सा। देखिए यहाँ पर आई है, नंबरिंग कर देता हूँ पहले मैं इसकी। देखिए दो नौ अट्ठारह, डी होगा चार पर, फिर चार तेरह बीस सात, इसकी भी कर देता हूँ आठ इक्कीस चौबीस तेरह, इसकी भी कर देते हैं दस पच्चीस छब्बीस और सोलह, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं इसकी। देखिए दो, पहले दो था, फिर चार आया, फिर यहाँ पर छः आना चाहिए था, फिर आठ आया, फिर दस आया। पहला वर्ड हमें मिल गया, मतलब दो दो प्लस हो रहा है पहले वर्ड में, पहला वर्ड मिल गया। अब दूसरा करते हैं, देखिए नौ था, नौ से तेरह हुआ, कितना हुआ है, प्लस हुआ है चार, प्लस चार हुआ, तेरह से यहाँ पर पता नहीं है हमें, यहाँ पर अगर यहाँ पर भी प्लस चार करते हैं सत्रह पर पहुँचेंगे, सत्रह में फिर से प्लस चार करूँ मैं कितना पहुँचूंगा, इक्कीस पर पहुँचूंगा, इक्कीस में प्लस चार करूँ तो पच्चीस से पहुँचूंगा। मतलब क्या है कहने का, अगला वर्ड निकालने के लिए हम तेरह में प्लस चार करेंगे, सत्रह पर पहुँचेंगे, कितने नंबर पर, सत्रह पर। और सत्रह नंबर पर क्या होता है, सत्रह नंबर पर होता है क्यू, ठीक है, अब अगला वर्ड पता करेंगे। देखिए अट्ठारह, अट्ठारह से बीस हुआ है, कितना हुआ है, प्लस टू हुआ है, ठीक है। और फिर बीस से अगला पता नहीं है मैं, अगर बीस से अगला निकालने के कितना हो जाएगा, दो प्लस करें उसमें भी हम पहुंच जाएंगे हम बाईस पर, बाईस में प्लस दो करेंगे फिर हम पहुंचेंगे चौबीस पर, चौबीस में प्लस दो करेंगे पहुंचेंगे हम छब्बीस पर। मतलब क्या है कहने का, अगर मैं टी में प्लस दो कर दूं तो बाईस पर पहुंचूंगा और अगला वर्ड मेरा बाईस ही रहेगा, बाईस ट्वेंटी टू, और इस पर क्या होता है वी, ठीक है। अगला देखते हैं चौथा वर्ड, लास्ट वर्ड। देखिए डी था, डी नंबर चार पर था, चार से जी पर पहुंच गए, कितना हुआ, प्लस तीन हुआ। अगर मैं यहाँ पर ही प्लस तीन करूँ कितना हो जाएगा, दस, दस से प्लस तीन करूँ तेरह, तेरह पर अगला वर्ड हमारा एम दिया हुआ है, फिर तेरह में प्लस तीन करूँ कितना हो जाएगा, सोलह, सोलह पर पी दिया हुआ है। मतलब क्या करना है, अब यहाँ से जी में अगर मैं प्लस तीन कर दूँ तो मुझे लास्ट का वर्ड अपना मिल जाएगा, सात प्लस तीन दस, दस पर होता है जे। इस क्वेश्चन का हमारा कोड रहेगा, ऑप्शन नंबर कौन सा रहेगा, option F Q V T J, option number four. चलिए दोस्तों करते हैं अपनी क्लास को समाप्त। आशा करता हूँ आपको आज ही क्लास समझ, समझ में आई होगी। अगर आपको इसी टाइप के क्वेश्चन चाहिए तो जुड़े रहिए हमारे साथ, हम आपके लिए तैयारी को चार चांद लगा देंगे, तैयारी को आप बिल्कुल ऊंचाइयों पर पहुंचा देंगे ताकि आप आने वाले एग्जाम में बेहतरीन प्रदर्शन कर पाएँ और अपना एक सीट पक्की कर सकें। कर, मिलते हैं कल फिर आपके साथ एक शानदार से प्रैक्टिस सेट के लिए के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।